इस्लाम अलैकुम दोस्तों, कैसे हो आप सबको? एक बार फिर चैनल पर एक नई कहानी के साथ खुश आमदीद। तो आओ बगैर कोई वक्त ज़ाये कए कहानी की तरफ चलते हैं। मैं नवीं क्लास में थी तो हमला हो गई। इस लड़के को बोला तो कहने लगा, तुम्हें अपनी बहन के घर ले जाता हूँ, जब तक डिलीवरी ना हो तुम वहीं रख जाओ। बदनामी का डर था, मैं मान गई। कुछ दिन गुजरे तो उसकी बहन बिस्तर पर मुझे साथ सुलाने लगी। मैं कुछ ना बोल पाई, मगर एक रात होश उड़ गए बेड पर। तो आज तो मेरे जब्त की इंतहा हो चुकी थी। गुस्से से खाने की प्लेट फर्श पर दे मारी और बोली, नहीं खानी मुझे ये दाल, आज मुझे भी वही सालन दो जो अपनी बेटियों को खाने के लिए दे रही हो। मेरी जबान चलती देखकर चची ने पलट कर देखा और फिर फर्श पर बिखरी हुई दाल को कहने लगी, बड़े पर निकल आए हैं, तेरी इतनी जरात हो गई जो फरमाइशें कर सके। श कर कर जो तुझे इतना भी खाने को दे रही हूँ, वरना मेरा बस चले तो मुझे भौका रखकर ही मार दूं। चच्ची ने ये बात मेरा कान मरोड़ कर कही थी। फिर फर्श पर गरी दाल उठाई और बासी दिन की रोटी के बड़े बड़े नवाले तोड़कर जबरदस्ती मेरे मुन्ना में ठूंसने लगी। कहने लगी, देखती हूँ कैसे नहीं खाती धरती का बोझ कही की। चची मेरे मुन्ना को दबूच कर खोलती नवाले डाल रही थी। मेरे मसूढ़े जख्मी हो चुके थे। मैं रोने लगी, मगर ये तो जैसे मेरी किस्मत में लिखा जा चुका था। मेरे वालिदैन की वफ़ात को दो माह हो चुके थे और तभी से मेरी ज़िंदगी अजीरन हो चुकी थी। चची तो ना जाने किस किस जन्म के बदले मुझसे ले रही थी। मैं बस रोती ससकती रह जाती। चच्ची को तो माँ बाप समझा था, मगर ये तो दजाल निकले थे। चच्ची एक लम्हा भी मुझे बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। एक रोज चचा से बोली, इसको हॉस्टल छोड़ आओ, मैं उसे मजीद अपने घर बर्दाश्त नहीं कर सकती। उसकी माँ ने कभी सीधे मन्ना मुझसे बात तक ना की थी और मैं अब उसकी बेटी को पालूं। मैं रोती बलकती रही, मगर चचा चची के कहने पर मुझे हॉस्टल छोड़ आए। मैं नवीं जमात में पढ़ती थी। खूब गोरी चट्टी थी, कद काठ से तो पंद्रह के बजाय सत्रह अठारह की लगती थी। मैं कितने रोज हॉस्टल में रोती रही, मगर चचा वापस ना आया। आखिर वही लड़कियों के साथ दिल बहलाने की खातिर बातें करने लगी।